हेलो एवरीवन, उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे Friends, क्या है Agnipath Scheme, इसके बारे में चर्चा करेंगे, क्योंकि इसका काफ़ी सारा आप लोग देख रहे होंगे विरोध भी चल रहा है, दंगे हो रहे हैं, और इसके फ़ायदे इसके नुकसान, इस Agnipath yojana यानी स्कीम के तहत क्या फ़ायदे हैं क्या नुकसान हैं, इसके तहत अगले डेढ़ वर्ष में दस लाख नौकरियाँ मोदी कैबिनेट देने वाली है। तो इसके बारे में complete चर्चा करेंगे। उन्होंने अपने पीएमओ साइट पे राजनाथ सिंह भी, पीयूष गोयल भी, जितने भी मंत्री हैं खास खास योगी गवर्नमेंट के, अपने ट्विटर हैंडल पर उन्होंने ट्वीट किया था कि योगी मोदी जो कैबिनेट है, मोदी कैबिनेट है, वो अगले डेढ़ साल में दस लाख सरकारी नौकरी युवा को देगी, युवा बेरोजगारी को दूर करने के लिए, ठीक है। तो आज हम complete चर्चा करेंगे कि Agnipath Scheme क्या है। इसमें स्पेशली हम चर्चा करेंगे अग्निवीरों के बारे में कि जो आर्मी में भर्ती निकली निकलेगी, जो छियालीस हज़ार इस दो हज़ार बाईस में दो हज़ार बाईस में छियालीस हज़ार पद निकलने वाले हैं आर्मी के बारे में, क्या वो टूर ऑफ ड्यूटी की तरह है, क्या उसमें परमानेंट रहेंगे कि चार साल के लिए स्कीम है कि चार साल बाद आप रिटायर कर दिए जाएंगे, और ये सरकारी रहेगी कि संविदा पे रखेंगे कि चार साल बाद आप न सरकारी रह जाएंगे न संविदा रह जाएंगे, ठीक है। तो इसके बारे में complete चर्चा करेंगे। क्या आपको इसमें पेंशन मिलेगी, मेडिकल फैसिलिटी, आप रिटायर हो जाएंगे चार साल के बाद अवेलेबल रहेगा, तो इन सब के बारे में हम complete चर्चा करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर अगले जो है डेढ़ साल में दस लाख नौकरी देगी मोदी कैबिनेट, यानी मोदी गवर्नमेंट जो है द अगले डेढ़ वर्ष में दस लाख नौकरी देने का वादा किया है, सरकारी नौकरी, ठीक है। इसमें आप देखेंगे कि वर्ष 2022 में छियालीस हज़ार नौकरी में अग्निवीरों को दी जाएगी, ठीक है। तो वर्ष 2022 में छियालीस हज़ार जो नौकरी है सिर्फ सिर्फ और जो अग्निवीरों यानी आर्मी में निकाली जाएगी। ये एक तरह का टूर ऑफ ड्यूटी की तरह है, पर पर ये टूर ऑफ ड्यूटी नहीं है, ठीक है, इसको आप याद रखिएगा। और <clears throat> पहले जैसे इसमें रहता था कि आर्मी में डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होता था, उसके लिए काफ़ी सारे लड़कों मेहनत करते थे, दिन रात सुबह एकदम नित्य प्रातः उठ के दौड़ते थे। तो उसमें देखिए अब उसमें योगी मोदी गवर्नमेंट ने क्या किया है कि वो चार साल के लिए एलिजिबल कर दिया कि आप चार साल देश की सेवा करिए, चाहे आप नेवी में जाइए, चाहे एयरफोर्स में जाइए, चाहे आर्मी में जाइए, चार साल तक के लिए आपके लिए मान्य होगा, ठीक है। उसके बाद आप रिटायर कर दिए जाएंगे और उसमें से पचहत्तर परसेंट जो है पचहत्तर परसेंट आप देखेंगे लोगों को रिटायर किया जाएगा चार साल के बाद, और जिसमें से पच्चीस परसेंट उनकी परफॉर्मेंस के ऊपर रखा जाएगा कि उनको परमानेंट कर दिया जाएगा, जैसे आर्मी में होता है लाइफ टाइम के लिए, ठीक है।
तो अगर हम बात करें Friends इसकी एज लिमिट कितनी रहेगी, इसकी एज लिमिट जानते हैं आप लोग कि साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष तक रहने वाली है। जो नए यूथ होते हैं उनके लिए अच्छा अपॉर्चुनिटी है। आप एक तरीके से कह सकते हैं साढ़े सत्रह से इक्कीस साल तक अगर आप मान लीजिए साढ़े सत्रह में नौकरी पाते हैं, ये नौकरी पाते हैं आर्मी की ये वाली, और इक्कीस साल में आप इक्कीस साल बाईस साल में रिटायर हो जाते हैं, तो आप एक नए अपना करियर शुरू कर सकते हैं। आप वहाँ से आने के बाद आपको, जैसे आपने टेंथ करके गया तो आपको ट्वेल्थ की डिग्री दे दी जाएगी अपने आप, ठीक है। आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि ट्वेल्थ आप फिर से एडमिशन लेंगे तब ट्वेल्थ करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं रहेगा, ठीक है। तो आपको अगर टेंथ किए हैं साढ़े सत्रह साल में तो आपको ट्वेल्थ की डिग्री ऑटोमेटिक मिल जाएगी गवर्नमेंट की तरफ से। तो ये काफ़ी अच्छा स्कीम रहा है और इसका विरोध क्या होगा आगे मैं उसके बारे में बताऊंगा, नकारात्मक पहलू क्या है। पहले मैं सकारात्मक पहलू को बताने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर आप देखिए इसमें योगी गवर्नमेंट का फ़ायदा, मोदी गवर्नमेंट का फ़ायदा ये दिख रहा है कि हम इसमें कम पैसे यूज करके ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार प्रदान कर सकते हैं और इसमें क्योंकि पेंशन देने का लाइफ टाइम का कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा। क्योंकि Friends ये जो वैकेंसी रहने वाली है ये टर्म सिर्फ चार साल के लिए, चार साल बाद आप सर्व करने के बाद रिटायर कर दिए जाएंगे, ठीक है। अगर हम नेक्स्ट की बात कर लेते हैं, सैलरी की बात कर लेते हैं, आपको सैलरी कितनी कैसे मिलेगी। देखिए पहले साल जो सैलरी मिलेगी तीस हज़ार रुपये मिलेगी और तीस हज़ार का राउंड अबाउट रहेगा सैलरी आपका, लेकिन उसमें से इक्कीस हज़ार रुपये आपको इन हैंड मिलेगी। नौ हज़ार जो है एक जो सम्मान, सेवा सम्मान निधि के तहत आपको काट लिया जाएगा, ठीक है। सेना सम्मान अग्निवीर जो कॉर्पस फंड के तहत तीस परसेंट आपको काट लिया जाएगा और नौ हज़ार इसमें गवर्नमेंट और ऐड करके अट्ठारह हज़ार रुपये आपको हर महीने ऐड किए जाएंगे, ताकि आपको रिटायरमेंट के समय वही सब पैसे इकट्ठे दिए जा सके, ठीक है। तो जैसा कि आप देख रहे होंगे कि आपके इक्कीस हज़ार रुपये पहले साल मिलने वाले हैं हर महीने, ठीक है। फिर उसके बाद दूसरे साल आप देख रहे होंगे यहाँ आपको तैंतीस हज़ार रुपये मिलेंगे, लेकिन काटने पीटने के बाद आप देख रहे होंगे तेईस से तेईस हज़ार सौ रुपये मिलेंगे। और यहाँ आप देखेंगे नौ हज़ार नौ नौ हज़ार नौ सौ रुपये काट लिए जाएंगे, नौ हज़ार नौ सौ रुपये ऐड करती चले जाएगी गवर्नमेंट, ठीक है, ऐसे आपके। तो यहाँ आप देख सकते हैं। फिर अगले महीने देखेंगे आप तीसरे तीसरे वर्ष आप देख रहे होंगे कि तीसरे वर्ष मेरा कितना बन रहा है, तो छत्तीस हज़ार पाँच सौ बन रहा है, जिसमें इन हैंड आपको पच्चीस हज़ार सैलरी मिलेगी। और लास्ट यानी चौथे जब रिटायर होने वाले रहेंगे आप चौथे वर्ष में, तो चालीस हज़ार रुपये सैलरी हो जाएगी, लेकिन आपको मिलेगी इन हैंड अट्ठाईस हज़ार रुपये। इसमें बारह हज़ार रुपये डिडक्ट कर दिया जाएगा, बारह हज़ार और गवर्नमेंट अपनी तरफ से ऐड करके चौबीस हज़ार रुपये महीने आपको हर महीने इकट्ठा करके गवर्नमेंट वही जो है कि अग्निवीर कॉर्पस फंड में के तहत आपको रिटायर जब हो जाएंगे तब आपको देगी, ठीक है। तो आ, यहाँ आप देख रहे होंगे कि साढ़े पाँच लाख रुपये, पाँच, पाँच दशमलव दो लाख रुपये यहाँ, पाँच दशमलव दो लाख रुपये यहाँ, यानी ग्यारह, ग्यारह साढ़े ग्यारह लाख रुपये तक आपको गवर्नमेंट रिटायरमेंट के बाद देगी। जब आप रिटायर हो जाएंगे चार साल के बाद तो साढ़े साढ़े ग्यारह लाख रुपये तक आपको गवर्नमेंट इस फंड के, किस फंड के तहत, अग्निवीर कॉर्पस फंड के तहत आपको देगी, ठीक है।
जैसा कि आप देख सकते हैं कि एक छोटा सा रिव्यू मैं दे देता हूँ सैलरी स्ट्रक्चर का। पहले साल आपको जो पैकेज मिलेगा चार दशमलव छः सात छः लाख का होगा। चौथे साल आप देख रहे होंगे यही पैकेज बढ़ के जब चालीस हज़ार आपका पर मंथ पेमेंट हो जाएगा तो छः दशमलव नौ दो लाख तक हो जाएगा, ठीक है। और ये जो रिस्क और कठिनाई के आधार पर बाकी अलायंसेस मिलते रहेंगे, अलग से उसमें ऐड होते रहेंगे, ठीक है। आप देख रहे होंगे कि सैलरी में से तीस परसेंट योगदान अग्निवीर करेंगे, उतना उतना ही सरकार ऐड करेगी। जैसे मैंने बताया पहले साल आपको तीस हज़ार रुपये मिल रहे हैं तो इक्कीस हज़ार रुपये आपको इन हैंड मिलेंगे, नौ हज़ार डिडक्ट कर दिए जाएंगे, फिर नौ हज़ार और गवर्नमेंट अपनी तरफ से ऐड कर देगी, यानी अट्ठारह हज़ार हर महीने आपको ऐड होते रहेंगे, ठीक है। फिर उसमें देखेंगे चार साल पूरा होने के बाद करीब ग्यारह दशमलव सात लाख रुपए मिलेंगे आपको रिटायरमेंट के बाद। और इसलिए फ्रेंड्स सबसे अच्छी बात रहेगी इसमें इनकम टैक्स जो है, इसमें इनकम टैक्स की छूट रहेगी, इसमें कोई आपको इनकम टैक्स की भरपाई नहीं करनी पड़ेगी, आपको जो पूरा मिलेगा ग्यारह दशमलव सात लाख रुपए पूरे complete मिलने वाले हैं। Friends हम थोड़ा सा विरोध की बात कर लेते हैं। विरोध करना क्यों लाजमी है, क्योंकि आप लोगों को भी पता है कि कोई भी इंडियन आर्मी में सर्व करना चाहता है, लड़कों का कहना क्या है, हमारे जैसे आप लोग जैसे स्टूडेंट क्या कह रहे हैं इस वैकेंसी, इस भर्ती, इसकी स्कीम के तहत जो योजना भर्ती निकलेगी इसके बारे में लड़कों का ये ओपिनियन है कि सर अगर मान लीजिए इतना चार साल का कर रहे हैं, मान लीजिए ठीक ठीक ये चार साल बाद हम लोग जाएंगे कहाँ, हम लोग जिसकी पढ़ाई छूट जाती है, मान लीजिए इक्कीस साल तक है, ठीक है, मान लीजिए हम लास्ट में इक्कीस साल पे हैं, इक्कीस साल में हम नौकरी पा गए हैं अग्निवीर के तहत, अग्निवीरों में हमारा हो गया चार साल के लिए, हमारा पच्चीस साल, पच्चीस साल ऐसे चला गया, पच्चीस साल बाद कौन पढ़ाई कर सकता है, इतना कोई वो कहते हैं कि इतना सक्षम नहीं होता, एक साल पढ़ाई छोड़ दो तो डिस्ट्रैक्ट हो जाता आदमी, ठीक है। तो पच्चीस छब्बीस साल में हम कहाँ जाएंगे पढ़ाई करने, फिर जाएं हम ग्रेजुएशन की डिग्री लें, फिर जाएं हम पीजी की डिग्री लें, फिर जाएं हम अगर बीएड करना चाहें बीएड करें, कहीं अलग अलग फील्ड में हम फिर डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे। कॉरपोरेट कंपनियाँ, आप कह रहे हैं कि सर इस योगी गवर्नमेंट, मोदी गवर्नमेंट करेगी कॉरपोरेट कंपनियाँ में आपको मिल जाएगी, कहें कितनी कॉरपोरेट कंपनियाँ में आर्मी वालों को मिलता है, आप लोग भी देख रहे होंगे यूनियन बैंक हो गया या और कोई बैंक हो गए, H D F C F C, इन सब में जो है एक ही गेट मैन लगते हैं, यानी एक ही सिक्योरिटी गार्ड होता है, वो भी आर्मी का रिटायर होता है या प्राइवेट सिक्योरिटी से ही रख लिया जाता है। तो उसमें आप भी जानते हैं इतने भारी संख्या में अगर आर्मी से रिटायर होंगे हर चार साल में, तो चार साल बाद इनके लिए ख़तरा बन जाएगा, उनका लाइफ सिक्योर नहीं रहेगा। लेकिन Friends आप लोग भी जानते हैं, अगर आप जैसे कि और दो साल से आर्मी की वैकेंसी उस तरह से आ भी नहीं रही, आप लोग भी जानते हैं। लेकिन एक चीज़ है, अगर ये ये करें कि इसके तहत भी वैकेंसी निकालें और जो जैसे सेना का एज यूजुअल पहले भर्ती निकलती थी उसको भी निकालें, तो फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि तब लड़के उतना विरोध नहीं जताएंगे। और लड़कों का नाम भी सही है कि आप अग्निवीरों को चार साल के लिए सुविधा जैसे देते हैं तो आप एनसीसी उसी वालों को दे दीजिए ना, ग्रेजुएशन बाद होती है, ट्वेल्थ बाद एनसीसी जो होती है SSC, उनको दीजिए, उनको अग्निवीर का जैसे फैसिलिटी दीजिए, को ऑलरेडी दो से तीन साल लगाते हैं उसमें, तो उनको फैसिलिटी वही दीजिए, उनको जाकर दे, देश की सेवा करवाइए दो तीन साल के लिए। लेकिन हम लोगों क्यों नया ऐड कर रहे हैं, हम लोग वैकेंसी ख़राब कर रहे हैं। तो सही बात आप लोग भी देख रहे होंगे, एयरफोर्स की वैकेंसियाँ काफ़ी दिन महीने सालों से निकली भी नहीं थी, आर्मी की वैकेंसी नहीं आ रही थी, सब रोके पड़े थे। तो ये गवर्नमेंट अपना पैसे बचा रही है और एक तरीके से फिर से जुमलेबाजी दे रही है। लेकिन अगर आप देश के प्रति, अगर आप देखिए, आप सिर्फ सेवा करना चाहते हैं कि हम जाएं आर्मी की ट्रेनिंग, नेवी की ट्रेनिंग और एयरफोर्स की ट्रेनिंग का सिर्फ मज़ा लें, हम टूर ऑफ ड्यूटी की तरह तरीके से जाएं और उसके बाद हम फिर अच्छे से ट्रेनिंग लेके फिर हम अपना वापस किसी दूसरे सेक्टर में जाना चाहें, तो वो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। तो और और फ्रेंड्स कर लेते हैं कि जैसे कई कंट्री ऐसे हैं जहाँ पर ऐसे सेना में सेवा देना अनिवार्य है। बहुत सारे ऐसे देश हैं जिसमें हर घर से एक बंदा ज़रूर सेवा देगा सेना में, ठीक है। जैसे हम बात कर लेते हैं रूस। रूस में आप देखेंगे, रूस में हर घर से बारह महीने के लिए ज़रूर आपको सेना में जाना पड़ेगा, ये बहुत ज़्यादा अनिवार्य है, आप लोग भी जानते होंगे। और ब्राज़ील में बारह महीने की सेना में सेवा देने के लिए अवसर मिलता है, तो वहाँ भी बारह महीने आपको टाइम दिया जाता है कि हर घर से हर बंदा मैंडेटरी है वहाँ कि बारह महीने के लिए जाएगा, वहाँ पर कोई लाइफ टाइम नहीं किया जाता, ठीक है। और यहाँ देख रहे होंगे इज़राइल में भी मेल हैं अगर आप तो तीस महीने के लिए आपको जाना पड़ेगा, फीमेल हैं तो बाईस महीने के लिए जाना पड़ेगा। साउथ कोरिया में आप देख सकते हैं आर्मी में इक्कीस महीने के लिए आपको ट्रेनिंग दी जाएगी, सिर्फ इक्कीस महीने आपको आर्मी में सर्व करने को मिलेगा साउथ कोरिया में, और चौबीस और चौबीस महीने जो है नेवी में सर्व करने को मिलेगा, और पच्चीस महीने आपको एयरफोर्स सर्व करने मिलेगा, इसके बाद आपको रिटायर कर दिया जाएगा। तो आप लोग भी जानते होंगे फ्रेंड्स, इन सब का जो आर्मी का एक तरीके से देखे होंगे बहुत अच्छी आर्मी है, नाक में तंग करके रख देती है। ये इजराइल उजराइल की आप लोग भी जान रहे हो सेना कितना प्रभावित रहते हैं हर कंट्री इन लोगों के सेना के एक्टिविटी से, ठीक है। तो आप लोग भी जानते होंगे काफ़ी अच्छी खासी है। तो अब जो भी हो, लेकिन गवर्नमेंट को जैसा भी सुझाव लेना चाहिए, क्योंकि हमारे आप लोगों जैसे यूनियन से एक तरीके से अप्रोच करके कोई भी डिसीज़न लेना चाहिए, और अगर डिसीज़न नहीं लेती तो काफ़ी सारे स्टूडेंट इधर उधर दंगे करते रहेंगे। तो ये देश के लिए थोड़ा ख़तरा भी थ्रेट तरीके से उभर कर आएगा, क्योंकि अभी भी वैसे हालात बहुत गंभीर चल रहे हैं। तो जय हिंद, जय भारत दोस्तों। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छे समझ में आया होगा, क्या है अग्निवीर, क्या है Agnipath Scheme, इसके बारे में complete वीडियो मैंने बना चुका हूं और बता चुका हूं। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए प्लीज़ channel को लाइक subscribe share ज़रूर करिएगा। जय हिंद, जय भारत।